Good morning my dear students, welcome back again to your online class. I am your Hindi teacher. तो बच्चों, आज मैं आपको Lesson 5 का रिवीजन कराऊंगी, क्योंकि Lesson 4 तक यूनिट टेस्ट में आ गया था और हाफ ईयरली में Lesson 1 से 8 तक आएगा। तो अब आज से हम रिवीजन स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमारा चैप्टर 8 तक का वर्क पूरा हो चुका है। चैप्टर 5 है आपका संज्ञा। संज्ञा सबसे पहले देखेंगे व्यक्तियों के नाम, महात्मा गांधी, बच्चा, धोबी, लड़की। वस्तुओं के नाम और स्थानों के नाम, ताजमहल, पंखा, विद्यालय, रामायण। भावों के नाम, वीरता, प्रसन्नता, आश्चर्य और दुख। तो बच्चों, कोई भी अगर नाम होता है उस नाम वाले शब्दों को हम संज्ञा कहते हैं। आप देखेंगे नेक्स्ट पेज पर इसी का ही पार्ट है प्राणियों के नाम। प्राणियों के नाम भी संज्ञा में ही आते हैं। इसमें कुत्ता, बिल्ली, कीड़ा, सांप, शेर, गाय, मगरमच्छ, कुछ भी अगर आप जानवर है वो इसमें आएगा। तो इस प्रकार से संज्ञा की परिभाषा क्या हुई? किसी प्राणी, वस्तु, स्थान अथवा मन के भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे सुरेश, किताब, बंदर, घृणा, अप्पूघर आदि। नेक्स्ट देखेंगे संज्ञा के प्रकार। संज्ञा तीन प्रकार की होती है। कौन-कौन सी? व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी होती है? किसी भी विशेष प्राणी अथवा स्थान या वस्तु के नाम को हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। और व्यक्तिवाचक संज्ञा सदैव ही एक वचन में प्रयुक्त होती है, जैसे दिल्ली, गंगा, हिमालय, अमर, कृष्ण, रामायण, चेतक। इसमें किसी भी व्यक्ति विशेष का नाम होता है और ये हमेशा एक वचन में प्रयुक्त होती है। नेक्स्ट है जातिवाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी संपूर्ण जाति का बोध हो वह जातिवाचक संज्ञा कहलाता है, जैसे लड़का, औरत, डाकिया, शेर, पेड़, पहाड़ आदि। नेक्स्ट है भाववाचक संज्ञा। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के गुण, धर्म, दोष, शील, स्वभाव, अवस्था अथवा भाव आदि का बोध हो वे शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं, जैसे गर्मी, सर्दी, दुख, सुख, बुढ़ापा, गरीबी, बचपन आदि। बच्चों, ये चैप्टर पहले भी आपने समझा था, एक बार मैंने आपको फिर से समझा दिया है ताकि आपको ये चैप्टर फिर से आपका चैप्टर रिवाइज हो जाए। नेक्स्ट पेज पर आप देखेंगे स्मरण रखने योग्य बिंदु, याद करने योग्य बिंदु कौन कौन से हैं इसमें? किसी प्राणी, वस्तु, स्थान अथवा भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। व्यक्तिवाचक संज्ञा सदैव एक वचन में भी होती है। जातिवाचक संज्ञा से संपूर्ण जाति का बोध होता है। भाववाचक संज्ञा से किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के गुण, दोष, स्वभाव, अवस्था अथवा भाव का बोध होता है। नेक्स्ट देखेंगे, इसकी एक्सरसाइज पहले ही हो चुकी है। देखिए संज्ञा किसे कहते हैं, एक बार और रिवाइज करिए। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान अथवा भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा कितने प्रकार की होती है? संज्ञा तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। संज्ञा के चार उदाहरण लिखिए। राम, पुस्तक, घृणा, घर, ये आप लिख चुके हैं पहले से ही, और जिनका वर्क उस समय रह गया था वो अभी भी पूरा कर सकते हैं। नेक्स्ट, अपनी पसंद के चार खेलों के नाम लिखिए। कैरम, लूडो, क्रिकेट, फुटबॉल। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग है इसमें, अपने परिवार के सदस्यों के नाम लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर आपको अपने फैमिली मेम्बर्स के नाम लिखने हैं, अपने मम्मी पापा भाई बहन के यहाँ पर आपको नाम लिखने हैं। एक्सरसाइज थर्ड, चित्र पहचान कर नाम लिखिए। पहला चित्र है इसमें पहाड़ का, दूसरा विद्यालय और तीसरा चित्र है इसमें खेत का। ये आप पहले भी कर चुके हैं। नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट पेज पर सबसे ऊपर है पिक्चर जहाज की, उसके बाद घर और उसके बाद लड़का। After this just see MCQS. निम्नलिखित शब्दों में से जातिवाचक संज्ञा पर सही का निशान लगाना है। इसमें आप कर चुके हैं कक्षा और पर्वत। सेकंड, निम्नलिखित शब्दों में से व्यक्तिवाचक संज्ञा पर सही का निशान लगाइए। व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्ति का कोई विशेष नाम, तो इसमें है मायावती और हिमालय, ये भी आप कर चुके हैं। अब देखेंगे थर्ड, निम्नलिखित शब्दों में से भाववाचक संज्ञा पर सही का निशान लगाइए। तो बच्चों भाववाचक संज्ञा कौन कौन सी है? बचपन और उदासी। नेक्स्ट एक्सरसाइज देखेंगे अब। चित्रों के नाम लिखकर वाक्य पूरे कीजिए। यह हिरण है, यह कमल है। नेक्स्ट पेज now.
यह शेर है और यह किताब है। ये आप फिल कर चुके हैं। उसके बाद है एक्सरसाइज। घर में पाई जाने वाली कुछ वस्तुओं के नाम नीचे दिए गए हैं। उनमें से घर के अतिथि कक्ष, रसोई घर, पढ़ने के कमरे तथा स्नान घर में पाई जाने वाली वस्तुएँ अलग अलग छांट कर लिखिए। तो बच्चों, ये वाली जो सारी वस्तुएँ दी हुई हैं, सब एक साथ दी हुई हैं और यहाँ पर आपको कॉलम दिए हुए हैं। देखिए, अतिथि कक्ष, रसोई घर, पढ़ने का कमरा और स्नान घर। तो यहाँ आपने लिखे हैं, अतिथि कक्ष में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? कालीन, सोफ़ा, फूलदान। रसोई घर में गैस का चूल्हा, फ्रिज, बर्तन। पढ़ने के कमरे में मेज, कुर्सी और पुस्तकें। और स्नान घर में साबुन, टूथपेस्ट और शीशा। और बच्चों, यही वाला वर्क आपको आज के होमवर्क में भी करना है। कॉपी में साफ साफ अपना होमवर्क कर लेंगे। आपका चैप्टर 5 रिवाइज हो गया है, इसको एक बार अच्छे से याद करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में फिर से आएंगे Lesson 6 का रिवीजन लेकर। तब तक के लिए thank you very much.